jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। 1932 खतियान पर नियोजन नीति को लेकर लोबिन हेम्ब्रम का छलका दर्द। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम शुक्रवार को विधानसभा से बाहर पत्रकारों से बातचीत करते हुए रो पड़े। उन्होंने अपनी ही पार्टी वाली हेमंत सोरेन सरकार का उपेक्षा करने का आरोप लगाते हुए कहा कि उनकी पार्टी की सरकार है, इसके बावजूद सरकार के रवैया से वे आहत हैं। 1932 के खतियान के आधार पर Jharkhand में नियोजन नीति की मांग की जा रही है, आंदोलन किए जा रहे हैं, लेकिन अपनी सरकार के रवैये से वे दुखी हैं। उन्होंने कहा कि 5 अप्रैल से वे Jharkhand का दौरा करेंगे और सरकार को आईना दिखाएंगे। बता दें, जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा कि Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र के दौरान उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया गया। सरकार को ये अंदेशा था कि बोलने का मौका देने पर वे अपनी ही सरकार को घेरेंगे। Jharkhand में बारिश को लेकर मौसम विभाग का पूर्वानुमान। Jharkhand में 26 मार्च तक मौसम शुष्क रहेगा और आसमान में बादल छाए रहेंगे। इसके बाद मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन आसमान साफ रहने की संभावना है। यह स्थिति 31 मार्च तक रह सकती है। शुक्रवार सुबह से ही राजधानी Ranchi में आकाश में बादल छाए हुए हैं। मौसम विभाग की माने तो बारिश की संभावना नहीं है। Jharkhand की राजधानी Ranchi में सुबह से ही आसमान में बादल छाए हैं। इस बीच पूर्वानुमान में कहा गया है कि 25 और 26 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान में बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश को लेकर कोई संभावना व्यक्त नहीं की गई है। 31 मार्च तक बारिश को लेकर कोई अनुमान जाहिर नहीं किया गया है। कल से ही बैंक रहेंगे बंद। मार्च में 28 और 29 तारीख को एक बार फिर से बैंक बंद रहेंगे। यदि आपको बैंक का जरूरी काम है तो उसे शुक्रवार यानी आज ही निपटा ले। इसके बाद 4 दिन तक बैंक बंद रहेंगे। दरअसल सीटू सहित 11 ट्रेड यूनियनों ने 28-29 मार्च को देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया है। बता दें, इस देशव्यापी हड़ताल में बैंक ट्रेड यूनियन भी शामिल हो रहे हैं। 26 से 29 तक बैंक की बंदी होगी। 26 मार्च यानी कल इस माह का चौथा शनिवार है, जबकि उसके अगले दिन 27 को रविवार का साप्ताहिक अवकाश। वहीं 28 और 29 मार्च को बैंक की हड़ताल प्रस्तावित है। इसके बाद बैंक 30 मार्च को खुलेंगे। किसानों के लिए बनेंगे निजी बाजार। राज्य के किसानों को बेहतर बाजार और डिजिटल प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराने के लिए सरकार निजी बाजार प्रांगण की स्थापना करेगी। विधानसभा में Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 पारित किया गया। इसके तहत किसानों के लिए सरकारी बाजार प्रांगण के अलावा राज्य में निजी बाजार प्रांगण भी स्थापित करने का प्रावधान किया गया है। निजी बाजारों की स्थापना के लिए सरकार विशेष शर्त के साथ लाइसेंस प्रदान करेगी। किसान अपने उत्पाद को अपनी मर्जी से कहीं और किसी को भी बेच सकेंगे। विधेयक में किसान द्वारा अपने उत्पाद की सीधी खुदरा बिक्री करने का भी प्रावधान किया गया है। कृषि उत्पादकों के अलावा पशुधन बिक्री की भी अनुमति प्रदान की गई है।
1932 खतियान पर Cm Hemant का नया खेल। 1932 खतियान झारखंड में आने वाले दिनों में स्थानीय नीति और नियोजन नीति को लेकर राजनीतिक खेल बंद तेज होने के आसार हैं। गौरतलब है कि विधानसभा के बजट सत्र के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्पष्ट कहा है कि स्थानीय नीति और नियोजन नीति सरकार के एजेंडे में है और वे इससे पीछे हटने वाले नहीं हैं। उन्होंने पूर्ववर्ती सरकार द्वारा इसके लिए तय किए गए उन्नीस सौ पचासी के कट ऑफ डेट को अस्वीकार बताया है। सीएम ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को स्थानीय नीति का आधार बनाने पर आने वाली कानूनी अड़चन की ओर भी इंगित किया। हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं और इस जटिल मसले पर उन्होंने अपनी बातें स्पष्ट तरीके से रख दी है। सीबीएसई बोर्ड ट्वेल्थ टर्म टू परीक्षा तिथि घोषित। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने सीबीएसई टर्म टू परीक्षा तिथि 2022 घोषित कर दी है। ये परीक्षाएं 26 अप्रैल से शुरू होकर 15 जून 2022 तक ली जाएगी। बता दें सीबीएसई कक्षा बारहवीं डेट शीट 2022 टर्म टू परीक्षा 11 मार्च 2022 को जारी किया गया है। व्यवहारिक परीक्षाएं 2 मार्च 2022 से आयोजित की जा रही है। विस्तृत सीबीएसई कक्षा बारहवीं डेट शीट 2022 बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध है। पलामू टाइगर रिजर्व क्षेत्र में बाघिन की मौत मामले में सुनवाई आज। झारखंड के पलामू टाइगर रिजर्व क्षेत्र में बाघिन और हाथी की मौत मामले में आज झारखंड हाई कोर्ट में सुनवाई होगी। यह मामला chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। पिछली सुनवाई के दौरान अदालत ने इस बात को लेकर कड़ी नाराजगी जताई थी कि वर्ष 2020 में जब एक बाघिन की मौत हुई है तो सरकार की ओर से इस तथ्य को कोर्ट से क्यों छुपाया गया। अदालत ने इसकी जानकारी सरकार से मांगी है। बंधु तिर्की से जुड़े केस में 31 मार्च से पहले फैसला। पूर्व मंत्री मांडर विधायक बंधु तिर्की से जुड़े आय से अधिक संपत्ति मामले में सीबीआई कोर्ट 31 मार्च तक फैसला सुना सकती है। बंधु तिर्की के खिलाफ मंत्री रहते करीब छह लाख रुपए आय से अधिक अर्जित करने का आरोप है। इसकी सुनवाई सीबीआई कोर्ट में चल रही है। मामले में बंधु तिर्की की ओर से 24 फरवरी से लगातार बहस जारी है। बचाव पक्ष की बहस पूरी होने के बाद सीबीआई की ओर से बहस की जाएगी। इसके बाद मामला फैसला पर चला जाएगा। इसकी सुनवाई सीबीआई की विशेष जज पीके शर्मा कर रहे हैं। Ranchi में पानी के लिए मचेगा हाहाकार। झारखंड की राजधानी Ranchi में Ranchi नगर निगम के द्वारा लोगों को पानी से राहत देने के लिए 450 किलोमीटर तक पाइपलाइन तो बिछा दिया गया है, लेकिन कनेक्शन नहीं होने की वजह से लोगों को पानी नहीं मिल पा रहा है। हर वर्ष नगर निगम के द्वारा लोगों को आश्वासन दिया जाता है कि अगली बार किसी को पानी की वजह से दिक्कत नहीं होगी, लेकिन निगम की लापरवाही से कुछ नहीं होता है। बता दें, दर्जनों वार्ड पार्षदों ने पानी की समस्या को लेकर नगर निगम के अधिकारियों कहा कि उनके इलाके में कनेक्शन किया जाए, लेकिन कनेक्शन नहीं हो पाता है।
मैट्रिक व इंटर परीक्षा का दूसरा दिन आज। Jharkhand मैट्रिक व इंटर परीक्षा का आज दूसरा दिन है। तपिश भरी गर्मी के बीच शांतिपूर्ण माहौल में पहले दिन मैट्रिक व इंटर की परीक्षाएं हुई। कहीं से कोई अप्रिय घटना की सूचना नहीं है। बता दें, Ranchi जिले में छियानवे प्रतिशत उपस्थिति के साथ छात्र छात्राओं ने आईआईटी व वोकेशनल विषयों की परीक्षा दी। पहली पाली की मैट्रिक परीक्षा में कुल तैंतालीस परीक्षा केंद्र पर चौबीस सौ पैंसठ छात्र छात्राएं शामिल हुए, जबकि पंजीकृत छब्बीस सौ नवासी छात्र छात्राएं हैं। कोरोना वायरस के किसी भी वेरिएंट की हो सकेगी पहचान। लंबे इंतजार के बाद रिम्स को अब जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन मिल गया है। यह काफ़ी हर्ष का विषय है कि अपने यहाँ भी अब वायरस के किसी भी वेरिएंट की पहचान हो सकेगी और दूसरे राज्य पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। बता दें, यह मशीन तब लगाई जा रही है जब कोरोना संक्रमितों की संख्या कम हो चुकी है। नए संक्रमित मिलने की संख्या ना के बराबर है और कोई संक्रमित अस्पताल में भर्ती तक नहीं है। हालांकि इसे अब आगे की तैयारी और अन्य अनुवांशिक शोध में प्रयोग किया जा सकता है। शुक्रवार को 50 करोड़ की यह मशीन रिम्स पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। फिलहाल यह दिल्ली के कार्गो में फंसी हुई है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर Cm Hemant का पुतला फूका। विधानसभा के बजट सत्र के दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के बयान पर उन्नीस सौ बत्तीस पर आधारित नियोजन नीति नहीं लागू की जा सकती है, इसके खिलाफ Jharkhand सरकार का पुतला दहन किया। बता दें, पुतला दहन से पहले हाथों में तख्ती, बैनर और खतियान की प्रति लेकर खतियान आधारित नियोजन नीति लागू करो जैसे नारे लगा रहे थे। मौके पर खतियान संघर्ष समिति के राम कुमार महतो, निरंजन महतो उपस्थित थे। साहेबगंज से कटिहार जा रहा जहाज गंगा नदी में पलटा। Jharkhand के साहेबगंज से बिहार के कटिहार जिले के मनिहारी घाट जा रहा जहाज गुरुवार की देर रात गंगा नदी में अनियंत्रित हो गया। इससे जहाज पर लदे कई ट्रक गंगा नदी में डूब गए। बता दें, जहाज पर कई व्यक्ति सवार थे जिन्होंने तैरकर अपनी जान बचाई। उनका दावा है कि जहाज पर पंद्रह से अधिक ट्रक लोड थे, साथ ही जहाज पर कई यात्री भी सवार थे। बताया जा रहा है कि जहाज पर क्षमता से ज़्यादा ट्रक लोड थे। जहाज रात में साहेबगंज से मनिहार घाट आ रहा था, तभी यह हादसा हुआ है। हालांकि कटिहार जिला प्रशासन इस तरह की घटना से इनकार कर रहा है। कहा जाए तो ये घटना सीमा विवाद में उलझ गई है। पलामू में 20 किसानों की अरहर जलकर राख। पलामू जिला के हैदरनगर थाना क्षेत्र स्थित मोकहर कला गांव के 20 किसानों की 100 बीघा में लगी अरहर की फसल जलकर पूरी तरह राख हो गई। खेत में खड़ी अरहर की फसल में आग लगने की जानकारी मिलते ही ग्रामीणों ने आग पर काबू पाने का हर संभव प्रयास किया, लेकिन फायर ब्रिगेड के पहुंचने के बाद आग पर काबू पाया गया।
घटना के संबंध में स्थानीय किसान रिजवान खान ने बताया कि दोपहर करीब 12 बजे अरहर के खेत में एक ओर से आग की लपेट लोगों ने देखी। तत्काल अंचल पदाधिकारी राजीव नीरज, थाना प्रभारी अजीत कुमार मुंडा के अलावा अग्निशमन सेवा को इसकी जानकारी दी गई। इस दौरान ग्रामीण अपने स्तर से आग बुझाने की कोशिश करने लगे। कुछ देर बाद फायर ब्रिगेड की टीम के पहुंचने पर आग पर काबू पाया गया। श्रावणी मेले से पहले बाबा मंदिर में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। झारखंड के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर में श्रावणी मेले से पहले व्यवस्था दुरुस्त करने का काम जोर शोर से चल रहा है। जिला प्रशासन ने श्रावणी मेले के लिए सुलभ जलार्पण व सुरक्षा का इंतजाम अभी से प्रारंभ कर दिया है। मंदिर में आने वाले भक्तों की संख्या का सही आंकड़ा मिले, इसके लिए भक्तों की गिनती अब हाईटेक तरीके से की जाएगी। आम कतार से मंदिर में प्रवेश करने वाले एंट्री पॉइंट, टी जंक्शन तथा शीघ्र दर्शनम एंट्री पॉइंट पर हेड काउंटिंग मशीन इंस्टॉल कर दिया गया है। अब हर दिन आने वाले भक्तों का मंदिर प्रबंधन के पास सटीक आंकड़ा उपलब्ध होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.